ये आकाशवानी है, प्रसुत है सुर्खियों में, इसके अंतरगत सुनिये विशेश कारिक्रम आउ तिरंगा लहराएं शान से, ध्वज सहिता और इससे जुड़े संशोधन, इससे प्रसुत कर रहे हैं आकाशवानी समवादाता आनंद श्रिवासव. हमारा तिरंगा देश का प्रतीक है ये, हर हिंदुस्तानी का गर्व है ये, हर डर भुला देता है, एक जोश जगा देता है. सूरज सा नारंगी तीज है इसमें शांती का सफीज संदीश है इसमें इसमें खुशियों की हरियाली है ये चक्रवर्ती चक्रधारी है इसकी अलग ही शान है ये हमारा तिरंगा महान भारतीय राष्ट्रिय ध्वज पूरे देश के लिए राष्ट्रिय गौरव का प्रतीक है राष्ट्रिय ध्वज से हर देशवासी का विशेश लगाव है तिरंगा हमारा गर्व है, हमारी पहचान है भारत के स्वतंतरता के 75 वर्ष पूरे होने पर आजादी के अमरित महोतसब का जश्न देश भर में मनाया जा रहा है ऐसे में सरकार ने तिरंगे से और आत्मिय संबंध बनाने को प्रेरित करने के लिए हर घर तिरंगा अभियान की पहल की है ये 11 से 17 अगस्त के बीच देश भर में मनाया जाएगा ये अभियान अपने तिरंगे की आन, बान और शान को समर्पित होगा ये हर एक देश्वासी को राष्ट्र निर्मान में उसके योगदान के प्रती, प्रतिबधता और जजबे को दिखाने का एक सुनहरा अवसर होगा ध्वज के साथ हमारा संबंध हमेशा व्यत्तिगत से कहीं अधिक, आपचारिक और संस्था गत रहा है आजादी के 75 वर्ष में एक देश के रूप में तिरंगे को सामूहिक रूप से घर लाना न केवल तिरंगे से व्यत्तिगत संबंध का प्रतीक है, साथ ही राष्ट्र निर्मान के प्रती हमारी प्रतिबधता का परिचायक भी है इस पहल के पीछे की सोच है कि लोगों के दिलों में देश भक्ती की भावना को जगाना और अपने राष्ट्र ध्वज के बारे में जागरूकता बढ़ाना हर घर तिरंगा अभियान का उदेश्य लोगों को स्वतंतुरता दिवस के अवसर पर अपने घरों में राष्ट्र ध्वज फहराने को प्रिरीत करना है और इस पावन पर्वो पर राष्ट्र प्रीम और राष्ट्र अभिमान की भावना का अनुभव कराना है झाल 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 हर घर तिरंगा मिशन के तहट राष्ट्र ध्वज फहराते हुए फ्लैक कोड यानि ध्वज संगहिता का पूरी तरह से पालन करना भी जरूरी होगा तो आईए समझते हैं ध्वज संगहिता के महत्तोपून पहलूँ के बारे में 26 जनवरी 2002 को लागू भारतिय ध्वज संगहिता के तहट हर किसी को राष्ट्र ध्वज फहराने का अधिकार दिया गया है सामाने दिनों में अपनी गाड़ी पर हर कोई राष्ट्र ध्वज नहीं लगा सकता है भारतिय ध्वज संगहिता 2002 क्यानुसार राष्ट्र पती उपराष्ट्र पती राज्यपाल उपराज्यपाल प्रधान मंत्री केंद्र के कैबिनेट मंत्री और राज्य मंत्री मुख्य मंत्री उप मुख्य मंत्री राज्य के कैबिनेट मंत्री लोकसभा और राज्य सभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष, विधानसभा अध्यक्ष, भारत के मुख्य नयाधीश और हाई कोट के मुख्य नयाधीश सहित कुछ अतिय विशिष्ट लोगों को ही अपनी कार पर तिरंगा लगाने की अनुमती है। झाल, बाथन सहित की अध्यक्ष, विए सहित की अनुमती है। जोग नहीं किया जा सकता और नहीं इसे किसी को सलामी देने के लिए जुकाया जा सकता है सरकार द्वारा निर्धारेत विशेश स्थिती के अलावा किसी भी अन्य स्थिती में जंडे को आधा जुका कर नहीं पहराया जा सकता है राश्रिय ध्वज को जलाने, काटने, फाडने, गंदा करने, कुरूपित करने, कुचलने, मौखिक या लिखित तौर पर अपमानित करने पर तीन वर्ष्ट तक की सजा और जुर्माना हो सकता है तिरंगे पर न तो कुछ लिखा होना चाहिए और नहीं कोई अन्य तस्वीर या चिन्ध बनाया जा सकता है पोशाक, वर्धी, तकियाकवर, रुमाल, चादर, नैपकीन आदी में तिरंगे का इस्तमाल अपराध है तिरंगे को जब फहराया जाए तो वो कटा-फटा, अस्तव्यस्त, गंदा या सिला हुआ नहीं होना चाहिए केवल ध्वजा रोहन के लिए तिरंगे में घुलाब की पंखुरिया बांधी जा सकती है तिरंगे का इस्तमाल किसी प्रतिमा अथ्वास मारक को ढखने के लिए नहीं किया जा सकता है जंडे को जान बूच कर, जमीन या फर्ष पर छुआना, या पानी में डुबोना, अपमान की शेंड के लिए नहीं किया जा सकता है जंडा जहां फैराया जा रहा है, वहां उसे फैलने के लिए परियाप्त जगह हो तिरंगे के ध्वज दंड यानि जंडा फैराने की रौड में उसके साथ कोई और जंडा नहीं बांधा जा सकता है किसी दूसरे जंडे या पताका को राश्ट्रे ध्वज से उपर या उंचा या बराबर नहीं लगाया जा सकता है विशेश अवसर के लिए बने पेपर के राश्ट्रे ध्वज को भी फेका या फाड़ा नहीं जा सकता है उसका निजी तौर पर सम्मान पूर्वक निप्टारा करना होता है अब बात हाल में हुए ध्वज संगिता में संशो धनकी पिछले साल जंडे से जुड़े नियम में बदलाव करते हुए तै किया गया था कि अब तिरंगा हाथ से बुने खाड़ी के साथ साथ सूती, रेश्मी, उनी या पॉलिस्टर से भी बनाया जा सकता है इतना ही नहीं इसमें हाथ से बुने कपड़े की जगह मशीन से तैयार कपड़े का इस्तमाल किया जा सकता है जंडा नियमों में आये बदलाव के चलते, देश में इतने बड़े पैमाने पर सामने आने वाली मांग को पूरा किया जा सकता है तैरंगा बनाने के काम में स्वयम सहायता समुह और NGO कुछ उसी तरह की भूमिका निभा सकते हैं जैसे कोविड आपदा के समय उन्होंने बड़े पैमाने पर मास्क बनाने का काम किया था तो तयार हो जाईए आप सभी देशवासी हर घर तिरंगा अभियान से जरूर जुड़ कर देश और राश्य ध्वच के प्रती सम्मान दिखाईए अभियाप सुन रहे थे विशेश कारिक्रम आउ तिरंगा लहराएं शान से ध्वज सहिता और इससे जुड़े संशुधन इसे प्रस्तुत कर रहे थे आकाश्वानी समवादाता आनंद श्रिवास्तव ये कारिक्रम आकाश्वानी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया